अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब। इस वीडियो में आज की ज़रूरी अपडेट शेयर करूंगा। उससे पहले मैं आप लोग को बता दूं, पटना में नसलाइन नाम करके एक ऑफिस है, अच्छा काम करती है ऑफिस, मैंने सुना है लोगों से, मैंने तो कभी काम नहीं करवाया। वहाँ पे सराको का इंटरव्यू होने वाला है 26 सितंबर को, इसी महीने में। तो जिनको भी saudi arabia में जॉब चाहिए, आना है, वो वहाँ पे इंटरव्यू दे सकते हैं। बहुत सारे प्रोफेशन के लिए वहाँ पे इंटरव्यू होगा, आप स्क्रीन पे देख सकते हो, ये सारे प्रोफेशन का वहाँ पे इंटरव्यू होगा। वीडियो को शेयर करके अपने दोस्तों को ज़रूर बता दीजिएगा। ऑफिस वालों ने देखिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट रखा है। pcc मैंडेटरी रखा है, क्योंकि सऊदी आने के लिए अभी pcc चाहिए। तो मैं पहले भी बता चुका हूँ आप लोगों को कि जिनको भी जॉब चाहिए pcc पहले ही अप्लाई करके रखो। मेरे चैनल पे वीडियो भी पड़ा हुआ है कैसे अप्लाई करना है। पाँच सौ रुपया में आपका pcc बन जाता है। लेट लग रहा है pcc बनने में, तो पहले ही अप्लाई करके रख लीजिए। इसके अलावा उन्होंने क्या रिक्वायरमेंट रखा है कि तीन साल का डिप्लोमा चाहिए, पाँच साल का एक्सपीरियंस चाहिए। ये चीज़ ऑफिस वाले अपने से लिखते हैं, ऐसा नहीं कि कंपनी वाले ये उनको बताते हैं। कंपनी वालों का क्या रिक्वायरमेंट रहता है मैं बता रहा हूँ। एक अच्छा बंदा चाहिए, अगर वो फ्रेशर भी है कोई दिक्कत नहीं है। इसके अलावा ये डिप्लोमा वाली जो बात है, saudi arabia में अभी नया कानून बना हुआ है। iqama आपका तब बनता है जब saudicouncil में आपकी मेंबरशिप रहती है। उन लोगों का जो लोग टेक्निकल सेक्टर में काम करते हैं, ये जितना भी प्रोफेशन है, electrical technician, AC technician, mechanical technician, boiler technician, जो भी टेक्नीशियन है, सुपरवाइजर, फोरमैन, इंजीनियर है, सबको saudicouncil में मेंबरशिप लेना पड़ता है, तब जा कर के iqama बनता है। इसीलिए अब ये डिप्लोमा वाला लाइन ये लोग ऐड कर दे रहे हैं। जितना भी ऑफिस है सब लोग लिख दे रहे हैं कि डिप्लोमा चाहिए, लेकिन इनको ये नहीं मालूम है कि एक साल का डिप्लोमा से भी saudicouncil में मेंबरशिप मिल जाता है। तो भाई मेरे जो भी जा रहे हो नस्लैन में इंटरव्यू देने के लिए, उनको बता देना कि एक साल का डिप्लोमा भी एक्सेप्टेबल है, आईटीआई का सर्टिफिकेट भी एक्सेप्ट हो जाता है, कोई भी वोकेशनल ट्रेनिंग सर्टिफिकेट है वो saudicouncil में एक्सेप्ट हो जाता है। saudicouncil of engineer के बारे में मैंने बहुत वीडियो बनाया है, मेरे चैनल पे एक अलग से प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप वो प्लेलिस्ट में जाके वीडियो को देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा कि saudicouncil of engineer का क्या रूल है। अब बात करते हैं आज की जो अपडेट है उसकी। मिनिस्ट्री ऑफ हज एंड उमराह को किसी ने सवाल किया था ट्विटर में कि क्या मैं umrah visa पे किसी को बुला सकता हूँ saudi arabia में, तो उन्होंने रिस्पॉन्स दिया कि अभी ऐसा कोई कानून बना नहीं है, आप नहीं बुला सकते हो। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा, आप में से कोई भी अगर उमराह के पर्पज़ से किसी को बुलाना चाह रहे हैं, अगर वो आपका फैमिली मेम्बर है तो आप उनको विजिट वीज़ा पे बुला सकते हो। विजिट वीज़ा पे बुलाने के बाद उमराह भी करवा सकते हो, अपने साथ में भी रख सकते हो। और इसमें मैंने डिटेल वीडियो भी बनाया हुआ है, मेरे चैनल पे एक प्लेलिस्ट है familyvisitvisa का, तो वो प्लेलिस्ट में जाके आप वीडियो को देख लेना। उसमें मैंने सारा कंडीशन क्राइटेरिया बताया है कि क्या-क्या प्रोसेस है, कितना खर्चा होता है।
अगर आपका फैमिली मेम्बर से जुड़ा हुआ वो शख्स नहीं है, मान लीजिए आपका कोई दोस्त है, तो आप उनको भी बुला सकते हो। उनको बुलाने का क्या तरीका है, उनको बोलो भाई ऑनलाइन आप उमरा का वीज़ा अप्लाई कर लो। अभी सऊदी हुकूमत ने यह नया नियम बना दिया है कि कोई भी umrah visa अब ऑनलाइन अप्लाई कर सकता है और वो saudi arabia में कहीं पे भी घूम फिर सकता है। पहले क्या था, सिर्फ मक्का मदीना जद्दा तक ही लोग रहते थे, अब वो कहीं पे भी आ जा सकता है। कोई भी एयरपोर्ट में saudi arabia का वो आ सकता है, कोई भी एयरपोर्ट से saudi arabia का वापस भी जा सकता है। तो बहुत सिंपल तरीका है, लोगों को पता नहीं है, इसलिए वीडियो को शेयर करके लोगों को ज़रूर बता दीजिए। इसके बाद दो अपडेट है ministry of human resource and social development की तरफ से। देखिए, saudi arabia में गर्मी के वजह से 15 जून से 15 सितंबर तक मिड डे वर्क बैन नाम करके एक कानून लागू होता है। तो ये कानून अब हट चुका है क्योंकि अभी समर ख़त्म हो रहा, धीरे धीरे वेदर चेंज हो रहा है। कानून के बारे में मैंने ऑलरेडी पिछले वीडियो में डिस्कस किया है कि ज़्यादा धूप होने की वजह से saudi arabia का लेबर लॉ में ये कानून है कि वर्कर लोग जो धूप में काम करते हैं, खास करके कंस्ट्रक्शन लाइन में, लोग दोपहर 12 बजे से लेकर के दोपहर 3 बजे तक धूप में काम नहीं कर सकते। उनको धूप में काम करवाने के लिए कोई भी कफिल कंपनी फोर्स नहीं कर सकता। अगर कोई करवाता भी है तो पकड़े जाने पे उस कंपनी कफिल पे एक्शन लिया जाता है। दूसरा अपडेट है घरेलू वर्कर के लिए, domestic worker के लिए, जो खद्दामा का काम करते हैं, हाउस ड्राइवर का काम करते हैं, उनके लिए। देखिए, saudi arabia में एक कंपनी का वर्कर के लिए जितना फैसिलिटी है, हाउस वर्कर के लिए उतना फैसिलिटी नहीं है, ये बात सच है। तो सऊदी हुकूमत जो है धीरे धीरे उनको भी बैलेंस करने का काम कर रही है। जितना भी राइट्स उनको नहीं मिलता है वो सब भी अब मिलेगा saudi arabia में, जिसमें सबसे पहले तो कफाला वाला जो फैसिलिटी है स्टार्टिंग में उनको नहीं मिलता था, अब उनके लिए भी नियम लागू कर दिया। इसके अलावा अभी मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स ने ये कहा है बहुत जल्द domestic workers का इंश्योरेंस जो है अप्रूव हो जाएगा मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स के तरफ से। मतलब ये है कि कोई कंपनी में काम करता हुआ वर्कर को इंश्योरेंस का जितना फैसिलिटी मिलता है वो सेम सेम अब हाउस ड्राइवर, कोई भी domestic worker है, वो सबको मिलेगा saudi arabia में। इसके बाद एक अपडेट है सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन की तरफ से। आप लोगों ने एक कहावत सुना होगा कि कोई गरीब बंदा अगर सोना का चेन भी पहन लेना तो बस्ती में देखने के बाद लोग बोलेंगे कि ये असली सोना नहीं है, ये सिटी गोल्ड का चेन पहना होगा। और कोई अमीर आदमी अगर सिटी गोल्ड का चेन पहन लेना तो लोग बोलेंगे कि ये असली गोल्ड का चेन है, डाउट ही नहीं करेंगे अगर वो अपना लग्जरी कार से उतरेगा तो। तो कुछ इसी तरह का ट्रिक को अपना करके saudi arabia में कुछ लोग डुप्लीकेट सामान को असली बता करके बेच रहे हैं। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने एक शख्स को गिरफ्तार किया है, वो सऊदी का ही नागरिक था, जो बंदा डुप्लीकेट सामान, लेडीज़ पर्स, बैग्स, शूज़ जितने भी ब्रांड का सामान है, ये सब सामान को वो लग्जरी कार से डिलीवर करता था। ऑनलाइन दुकान चलाता था, स्नैपचैट के थ्रू भी कांटेक्ट करके लोगों को सेल करता था। वो बंदा लग्जरी कार से ये सब सामान को डिलीवर करता था। लोग डाउट ही नहीं करते थे कि लग्जरी कार में क्या डुप्लीकेट सामान आ सकता है। ना जाने कितने लोगों को उसने चूना लगाया होगा। मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स की टीम को जब शक हुआ, उस बंदे को पकड़ लिया गया। जितना उसके पास डुप्लीकेट सामान था सबको सीज कर लिया। पचास हज़ार रियाल का जुर्माना लगाया और सज़ा के लिए पब्लिक प्रोसिक्यूशन को सौंप दिया गया। तो भाई saudi arabia में अभी कुछ भी सामान खरीद रहे हो ना, कोई भी महंगा सामान, थोड़ा केयरफुल रहना, क्योंकि यहाँ पे मार्केट में बहुत सारा डुप्लीकेट चीज़ आ गया है। वीडियो को शेयर करके अपने दोस्तों को भी ज़रूर जागरूक कीजिए। आज के इस वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको आगे भी मिलते रहेंगे। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।